नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking News अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। हीरा व्यापारी शाहजी ढोलकिया के बेटे की शादी में शामिल हुए प्रधानमंत्री मोदी, दुल्हा दुल्हन को दिया आशीर्वाद। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi गुजरात में सूरत के हीरा व्यापारी सावजी ढोलकिया के बेटे ध्रुव ढोलकिया के विवाह समारोह में शामिल हुए। सूरत के सबसे अमीर कारोबारी के यहाँ आयोजित विवाह समारोह में शामिल होने के लिए प्रधानमंत्री हेलीकॉप्टर से पहुंचे थे। ध्रुव ढोलकिया और जाह्नवी की शादी गुजरात के दुधाला स्थित हेतनी हवेली में हुई। परिवार द्वारा साझा की गई तस्वीरों में प्रधानमंत्री मोदी को नवविवाहित जोड़े को आशीर्वाद देते हुए देखा जा सकता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। भारत चीन बॉर्डर पर सेना ने पेट्रोलिंग शुरू की। कल दिवाली पर मिठाई बांटी थी। केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू चीनी सैनिकों से भी मिले। जी हां दोस्तों, पूर्वी लद्दाख में भारत चीन बॉर्डर पर भारतीय सेना ने 1 नवंबर से पेट्रोलिंग शुरू कर दी है। अभी डेमचोक पर निगरानी की जा रही है। डेमसोंग पर जल्द पेट्रोलिंग शुरू हो जाएगी। दोनों देशों की सेनाओं के बीच इन दोनों इलाकों से पीछे हटने पर सहमति बन गई थी। दोस्तों, डी एक्सीलरेशन की प्रक्रिया 30 अक्टूबर को पूरी हो गई थी। कल दिवाली के मौके पर पूर्व लद्दाख में hot spring, Karakoram pass, Daulat Beg Oldi, Gongka La और चुशुल मोल्डो से लगे लाइन ऑफ कंट्रोल पर दोनों देशों के अफसरों ने एक दूसरे को मिठाई खिलाई और दीपावली की बधाई दी थी। वहीं दोस्तों, संसदीय कार्य मंत्री और अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री किरण रिजिजू ने अरुणाचल प्रदेश के बुमला पास पर चीनी सैनिकों से बातचीत की। रिजिजू ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इसका एक वीडियो भी शेयर किया है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। खड़गे ने कर्नाटक सरकार को लगाई लताड़, सीएम सिद्धारमैया को देनी पड़ी सफाई। जानिए क्या है शक्ति स्कीम। जी हां दोस्तों, कर्नाटक सरकार की शक्ति स्कीम को लेकर देश में राजनीति गर्म है। राज्य के उप मुख्यमंत्री डीके शिवकुमार ने पिछले दिनों कहा था कि सरकार शक्ति योजना पर फिर से विचार करेगी, क्योंकि कुछ महिलाओं ने सरकारी बसों में यात्रा के लिए भुगतान करने की इच्छा व्यक्त की है। इस पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने डीके शिवकुमार की ही क्लास लगा दी। दरअसल दोस्तों, कर्नाटक के डिप्टी सीएम ने कहा था कि लगभग 5 से 10 फीसदी महिलाएं कह रही है कि जब वो स्वेच्छा से किराया देना चाहती हैं तब भी कंडक्टर पैसे नहीं लेते हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। कांग्रेस बोली, चुनाव आयोग ने खुद को क्लीन चिट दी। हरियाणा चुनाव की शिकायतों का जवाब अपमानजनक लहजे में लिखा, खानापूर्ति का आरोप लगाया। जी हां दोस्तों, हरियाणा विधानसभा चुनाव में धांधली के आरोपों वाली शिकायत खारिज होने के बाद शुक्रवार को कांग्रेस ने चुनाव आयोग इलेक्शन कमीशन को जवाब दिया। कांग्रेस ने पत्र लिखकर आरोप लगाया कि चुनाव आयोग ने उसकी शिकायतों का स्पष्ट जवाब नहीं दिया, जांच के नाम पर खानापूर्ति की गई। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश समेत अन्य कांग्रेस नेताओं की ओर से लिखे गए पत्र में कहा गया कि चुनाव आयोग का जवाब अपमानजनक लहजे में लिखा गया है। अगर चुनाव आयोग इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करता रहा तो पार्टी के पास ऐसी टिप्पणियों के लिए कानूनी सहारा लेने के अलावा कोई विकल्प नहीं होगा। चुनाव आयोग ने खुद को क्लीन चिट दी है। हमें नहीं पता कि आयोग को कौन सलाह दे रहा है, लेकिन ऐसा लगता है कि आयोग यह भूल गया है कि यह संविधान के तहत स्थापित एक निकाय है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। महिला हूं माल नहीं हूं, अरविंद सावंत के खिलाफ शाइना एनसी ने दर्ज कराई एफआईआर।
जी हाँ दोस्तों, मुंबई की मुंबा देवी सीट से शिवसेना की उम्मीदवार शाइना एनसी ने शिवसेना यूबीटी सांसद अरविंद सावंत के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। सावंत ने शिवसेना उम्मीदवार के लिए इंपॉर्टेंट माल शब्द का इस्तेमाल किया, जिससे भारी विवाद खड़ा हो गया। उन्होंने कहा कि मैं माल नहीं हूं, मैं महिला हूं। उद्धव ठाकरे चुप है, नाना पटोले चुप हैं, लेकिन मुंबई की महिलाएं चुप नहीं रहेंगी। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। दिवाली पर राहुल गांधी का अलग अंदाज, बने पेंटर और किया दीवारों का रंग रोगन। जी हाँ दोस्तों, दिवाली पर राहुल गांधी अलग अंदाज में दिखे। उन्होंने घर पेंट कराने वालों का हाथ बटाया, दिए बनाने वालों के साथ वक्त गुजारा, उनके दुख दर्द को समझा। राहुल गांधी ने सोशल मीडिया में वीडियो शेयर कर लिखा कि हुनरमंद लोग जो हमारे घरों को रोशन करते हैं, उनकी जिंदगी कितनी चुनौतियों से भरी हुई है। राहुल के साथ प्रियंका गांधी के बेटे भी मौजूद रहे। राहुल ने दिए को लेकर उनसे बात भी की। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। दिवाली की रात Delhi का एक्यूआई 400 के पार, बैन के बावजूद चले फटाके। देश के सबसे प्रदूषित 10 शहरों में 9 UP के। जी हाँ दोस्तों, राजधानी Delhi की हवा एक बार फिर जहरीली हो गई। यहां पर एयर क्वालिटी इंडेक्स देर रात 400 के पार चला गया। 1 नवंबर को सुबह करीब 6 बजे Delhi एक्यूआई तीन सौ इक्यानवे दर्ज किया गया। देश के 10 सबसे प्रदूषित शहरों की बात करें तो दोस्तों इनमें से 9 तो महज उत्तर प्रदेश के हैं। UP के संभल में एक्यूआई सबसे ज्यादा तीन सौ अठासी दर्ज किया गया। Delhi में दीपावली के दिन शाम 5 बजे रियल टाइम एक्यूआई एक सौ छियासी रिकॉर्ड किया गया था, यानी कि 10-12 घंटों में ही हवा सामान्य से बेहद खराब कैटेगरी में चली गई। Delhi में बैन के बावजूद चले फटाके। Delhi प्रदूषण नियंत्रण समिति ने 1 जनवरी 2025 तक फटाखों को बैन किया था। फटाखे बनाने, उन्हें स्टोर करने, बेचने और इस्तेमाल करने पर पूरी तरह से रोक थी। इनकी ऑनलाइन डिलीवरी पर भी रोक लगाई गई थी, फिर भी आतिशबाजी हुई है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। Delhi में छठ पूजा पर 7 नवंबर को छुट्टी का ऐलान, क्रेडिट लेने के लिए भिड़े एलजी और आम आदमी पार्टी सरकार। जी हां दोस्तों, Delhi में छठ पर्व पर 7 नवंबर को छुट्टी का ऐलान किया गया है। सीएम आतिशी ने सरकार के इस फैसले की घोषणा की। उन्होंने कहा कि Delhi में 7 नवंबर को छठ पूजा पर अवकाश रहेगा, जिससे सभी पूर्वांचली बंधु धूमधाम के साथ इस पर्व को मना सकेंगे। इससे पहले छठ पर छुट्टी का क्रेडिट लेने के लिए एलजी और आम आदमी पार्टी सरकार में जंग चली, जिसमें बाजी बराबरी पर छूटी। दरअसल दोस्तों, सीएम आतिशी ने अपने एक्स हैंडल पर छठ की छुट्टी का ऐलान करते हुए लिखा कि मुझे यह बताते हुए खुशी है कि Delhi सरकार ने फैसला किया है कि 7 नवंबर को छठ के त्योहार की छुट्टी होगी। सभी पूर्वांचली भाई बहन धूमधाम के साथ इस त्योहार को अब मना सकेंगे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। फेस्टिवल सीजन में यूपीआई से लेन देन का नया रिकॉर्ड बना। सोलह करोड़ ट्रांजैक्शन हुए, 2350 लाख करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए। जी हां दोस्तों, अक्टूबर में यूपीआई के जरिए सोलह करोड़ ट्रांजैक्शन हुए। इस दौरान 2350 लाख करोड़ रुपए की राशि ट्रांसफर की गई। पिछले साल अक्टूबर के मुकाबले ट्रांजैक्शन की संख्या में 45 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। वहीं दोस्तों आपको बता दें, अप्रैल 2016 में यूपीआई की शुरुआत हुई थी, तब से लेकर अब तक किसी एक महीने में किया गया सबसे ज्यादा और सबसे बड़ा ट्रांजैक्शन यही है।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। ट्रेन टिकट की एडवांस बुकिंग अब 60 दिन पहले तक। दिवाली के बाद कमर्शियल गैस सिलेंडर बासठ रुपए तक महँगा हुआ। नवंबर में हुए पाँच बड़े बदलाव। जी हाँ दोस्तों, एक नवंबर 2024 से रेलवे टिकट की एडवांस बुकिंग अब 60 दिन पहले तक कर सकेंगे। पहले यह सुविधा 120 दिन पहले तक थी। वहीं दोस्तों 19 किलो वाला कमर्शियल गैस सिलेंडर बासठ रुपए महँगा हो गया है। Delhi में अब इसकी कीमत अठारह रुपए हो गई है। इसके अलावा दोस्तों, मैसेजिंग ट्रेसेबिलिटी नियम के तहत टेलीकॉम कंपनियाँ संदिग्ध या फर्जी नंबरों की पहचान करके उन्हें तुरंत ब्लॉक करेंगी, जिससे इन नंबरों के यूजर्स तक मैसेज नहीं पहुँच सकेगा। वहीं दोस्तों, जेट फ्यूल दो हजार नौ सौ बानवे रुपए तक महँगा होने से हवाई सफर भी महँगा हो सकता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। नवंबर में तेरह दिन बंद रहेंगे बैंक, चार रविवार और दो शनिवार के अलावा अलग अलग जगहों पर सात दिन कामकाज नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, नवंबर 2024 महीने में बैंकों में कुल मिलाकर तेरह दिन कामकाज नहीं होगा। Reserve bank of India RBI की ऑफिशियल वेबसाइट पर दी गई जानकारी के अनुसार देश के अलग अलग राज्यों में त्योहारों की वजह से सात दिन बैंकों में कामकाज नहीं होगा। इनमें लक्ष्मी पूजन, कूट महोत्सव, कन्नड़ राज्योत्सव, बलिपधामी, विक्रम संवत नववर्ष, छठ पूजा और वंगाला फेस्टिवल जैसे प्रमुख त्योहार शामिल हैं। इसके अलावा चार रविवार और दो शनिवार को भी बैंक बंद रहेंगे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। लॉरेंस बिश्नोई को स्टूडियो जैसी सुविधा दी, गैंगस्टर को इंटरव्यू पर हाईकोर्ट की कड़ी फटकार। जी हां दोस्तों, गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के जेल से दिए गए इंटरव्यू के मामले में पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने पंजाब पुलिस को कड़ी फटकार लगाई। हाईकोर्ट ने कहा है कि एसआईटी ने जो कैंसिलेशन रिपोर्ट दायर की है वह पुलिस और गैंगस्टर के बीच सांठगांठ को लेकर संदेह पैदा करती है। अदालत ने लॉरेंस के 2023 में भटिंडा जेल में रहने के दौरान निजी चैनल को दिए इंटरव्यू की नए सिरे से जांच करने का आदेश भी दिया है। सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा कि पुलिस ने अपराधी को इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के इस्तेमाल की अनुमति दी और इंटरव्यू के लिए स्टूडियो जैसी सुविधा भी दी, जो अपराध को महिमा मंडित करता है। इससे अपराधी तथा उसके सहयोगियों के जबरन वसूली सहित दूसरे अपराधों को बढ़ावा मिलने की संभावना है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। सरकार ने अक्टूबर में जीएसटी से एक पॉइंट सतासी लाख करोड़ रुपए जुटाए। पिछले साल अक्टूबर के मुकाबले 9% ज्यादा। यह अब तक का दूसरा सबसे बड़ा कलेक्शन है। जी हां दोस्तों, सरकार ने अक्टूबर 2024 में गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी कि जीएसटी से एक पॉइंट सतासी लाख करोड़ रुपए जुटा लिए हैं। सालाना आधार पर इसमें 9% की बढ़ोतरी हुई है। एक साल पहले यानी कि अक्टूबर 2023 में सरकार ने एक पॉइंट बहत्तर लाख करोड़ रुपए जीएसटी कलेक्ट किया था। क्रॉस टैक्स कलेक्शन के लिहाज से यह अब तक का दूसरा सबसे बड़ा कलेक्शन है। इससे पहले अप्रैल 2024 में 2.10 लाख करोड़ और अप्रैल 2023 में एक पॉइंट सतासी लाख करोड़ रुपए का जीएसटी कलेक्शन सरकार ने वसूला था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। एमपी में रेहड़ी पटरी और हाथ ठेला वालों से नहीं लिया जाएगा यह शुल्क, 11 नवंबर तक रहेगी छूट। जी हां दोस्तों, मध्य प्रदेश में दीपावली पर्व के अवसर पर रेहड़ी पटरी वालों को बाजारी कर और शुल्क से छूट प्रदान की गई है। यह आदेश 29 अक्टूबर से 11 नवंबर 2024 तक है। यह आदेश स्थानीय कौशल उस पर आधारित स्वरोजगार को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से लागू किया गया है। बाजारी टैक्स या फीस से छूट का फायदा स्थानीय ग्रामीण कारीगरों, स्व सहायता समूह द्वारा निर्मित मिट्टी और गोबर के दीपक, दीपमालाएं और धार्मिक प्रतीकों के विक्रय पर विशेष रूप से दिया जाएगा। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। मुंबई टेस्ट का पहला दिन हुआ समाप्त, न्यूजीलैंड ने बनाए 235 रन, भारत को भी लगे चार झटके। जी हां दोस्तों, टीम इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच तीन मैचों की टेस्ट सीरीज का आखिरी मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में है। मुकाबले में न्यूजीलैंड की टीम ने अपनी पहली पारी में 235 रन बनाए। जवाब में भारतीय टीम पहले दिन स्टंप तक अपनी पहली पारी में चार विकेट के नुकसान पर छियासी रन पर खेल रहा था। दोस्तों ऋषभ पंत जीरो और शुभमन गिल इकतीस रन बनाकर क्रीज पर हैं। भारतीय टीम पहली पारी के आधार पर कीवी टीम से अब भी एक सौ उनचास रन पीछे चल रही है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, भारतीय टीम सीरीज पहले ही गंवा चुकी है। अब वह इस मुकाबले को जीतकर सम्मान बचाना चाहेगी। World test championship WTC final के क्वालिफिकेशन के लिहाज से भी भारतीय टीम के लिए यह मुकाबला महत्वपूर्ण है। मौजूदा सीरीज का पहला मुकाबला बेंगलुरु में खेला गया था, जिसमें रोहित शर्मा की कप्तानी वाली भारतीय टीम को आठ विकेट से करारी हार मिली थी। उसके बाद पुणे में भी भारतीय टीम को हार मिली। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। साढ़े चार साल में बाजार में सबसे बड़ी मासिक गिरावट, सेंसेक्स और निफ्टी छह प्रतिशत गिरे। मई के बाद निफ्टी में पहली बार नेगेटिव रिटर्न। जी हां दोस्तों, निफ्टी 50 ने मार्च 2020 के बाद से अपनी सबसे बड़ी मासिक गिरावट दर्ज की। अक्टूबर में विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों की लगातार बिकवाली और कई दिग्गज कंपनियों की उम्मीदों से कम कमाई के दबाव के कारण ऐसा हुआ। अक्टूबर महीने में बेंचमार्क इंडेक्स, सेंसेक्स और निफ्टी करीब 6% गिर गए, जो पिछले साढ़े चार वर्षों में इंडेक्स का सबसे खराब महीना है। इससे पहले मार्च 2020 में दोनों इंडेक्स में करीब 23% की गिरावट दर्ज की गई थी। वहीं दोस्तों मई महीने के बाद यह पहली बार है कि निफ्टी ने किसी महीने में नेगेटिव रिटर्न दिया है। वहीं बीते हफ्ते बाजार फ्लैट बंद हुआ। सेंसेक्स 25 अक्टूबर को उन्यासी हजार चार सौ दो के स्तर पर बंद हुआ था, जो कि 31 अक्टूबर को उन्यासी हजार तीन सौ उन्यासी पर बंद हुआ है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। कनाडा भारत विवाद से इमिग्रेशन बिजनेस में 70% गिरावट। एक्सपर्ट बोले वीजा में कमी नहीं, आवेदक कम, आईलेट परीक्षा देने वाले छात्र 50% घटे। जी हां दोस्तों, भारत और कनाडा के रिश्तों में आई खटास के कारण कई भारतीय इस बात को लेकर असमंजस्य में है कि कूटनीतिक विवाद का इमिग्रेशन वर्क और स्टूडेंट वीजा पर क्या असर होगा। क्या भविष्य में कनाडा के भारत से रिश्ते सुधरेंगे? क्या कनाडा फिर से उसी शिद्दत से वीजा देगा जिसे पहले देता था, या फिर कनाडा जाकर पढ़ाई करना भारतीय बच्चों के लिए सपना ही बना रहेगा? इन सभी सवालों के जवाब अभी भी बाकी है। दरअसल दोस्तों, विशेषज्ञों का मानना है कि मौजूदा कूटनीतिक विवाद का सीधा असर वीजा नीतियों पर पड़ने की संभावना थी, लेकिन ऐसा नहीं है। कनाडा वीजा नहीं दे रहा है, कनाडा वीजा दे रहा है।
लेकिन कनाडा जाने वाले बच्चे और उनके अभिभावक इस समय अपने बच्चों को कनाडा नहीं भेज रहे हैं। इसका बड़ा कारण इस समय कनाडा और भारत के बीच चल रहा विवाद है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। स्पेन में आठ घंटे में एक साल के बराबर बारिश हुई, पचास साल का रिकॉर्ड टूटा, एक सौ अट्ठावन की मौत, अचानक बाढ़ आई, लोग निकल नहीं पाए। जी हाँ दोस्तों, स्पेन में भीषण बाढ़ से कम से कम एक सौ अट्ठावन लोगों की मौत हो गई है। न्यूज एजेंसी राइटर्स के मुताबिक बाढ़ का सबसे ज्यादा असर पूर्वी स्पेन के वैलेंशिया शहर पर पड़ा है। यहां अब तक 155 लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है, जबकि लापता लोगों की अभी भी तलाश जारी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक वैलेंसिया में उनतीस अक्टूबर को सिर्फ आठ घंटे में बारह इंच बारिश हुई थी। इतनी बारिश साल भर में होती है। भारी बारिश से अचानक बाढ़ आ गई, जिससे कई लोगों को सुरक्षित जगहों पर जाने का मौका ही नहीं मिल पाया। वैलेंसिया भूमध्य सागर के तट पर स्थित एक शहर है। यहाँ करीब 50 लाख लोग रहते हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। पाकिस्तान के राष्ट्रपति प्लेन से उतरते वक्त गिरे, पैर की हड्डी टूटी, इलाज के बाद प्लास्टर चढ़ाया, एक महीने तक चल नहीं पाएंगे। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान के राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी बुधवार को दुबई में एक हादसे का शिकार हो गए। पाकिस्तानी न्यूज वेबसाइट the don के मुताबिक दुबई एयरपोर्ट पर प्लेन से उतरते समय उनका पैर फिसल गया और वे गिर गए। उनके पैर की हड्डी टूट गई। पाकिस्तान के राष्ट्रपति कार्यालय ने गुरुवार को इसकी पुष्टि की। जरदारी को गिरने के बाद तुरंत अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टरों ने उनके पैर की जांच करने के बाद उनके पैर पर प्लास्टर चढ़ा दिया। यह प्लास्टर चार सप्ताह तक रहेगा। हादसे के बाद राष्ट्रपति जरदारी को घर भेज दिया गया है और उन्हें पूरी तरह आराम करने की सलाह दी गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। बांग्लादेश में राजद्रोह के मामले में दो हिंदू युवक हुए गिरफ्तार। आजादी स्तंभ पर भगवा ध्वज फहराने का आरोप, कुल 19 के खिलाफ मामला हुआ दर्ज। जी हां दोस्तों, बांग्लादेश के चटगांव में पुलिस ने नेशनल फ्लैग के अपमान के आरोप में दो अल्पसंख्यक हिंदू युवकों को गिरफ्तार किया है। इन पर चटगांव के न्यू मार्केट में आजादी स्तंभ पर नेशनल फ्लैग से ऊपर भगवा ध्वज फहराने का मामला दर्ज किया गया है। इस मामले में अन्य सत्रह लोगों को भी आरोपी बनाया गया है। दरअसल दोस्तों, पच्चीस अक्टूबर को सनातन जागरण मंच ने चटगांव के लाल दीपी मैदान में अपनी आठ सूत्रीय मांगों को लेकर एक रैली का आयोजन किया था। रैली के दौरान न्यू मार्केट चौक पर कुछ लोगों ने आजादी स्तंभ पर भगवा ध्वज फहराया था। इस ध्वज पर आमी सनातनी लिखा हुआ था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। पद्मश्री अर्थशास्त्री डॉक्टर विवेक देबराय का हुआ निधन। प्रधानमंत्री मोदी की आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष थे। सभी पुराणों का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। जी हां दोस्तों, अर्थशास्त्री और प्रधानमंत्री मोदी की आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर विवेक देबोराय का शुक्रवार को निधन हो गया। वे उनहत्तर साल के थे। एम्स Delhi की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि उन्हें आंतों से जुड़ी बीमारी इंटेस्टाइन इन्फेक्शन था। सुबह करीब सात बजे उन्होंने अंतिम सांस ली। वहीं दोस्तों आपको बता दें, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित देबराय नीति आयोग के सदस्य रह चुके हैं। उन्होंने नई पीढ़ी के लिए सभी पुराणों का अंग्रेजी में अनुवाद किया था।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। भारत में चार और फ्लैगशिप स्टोर खोलेगा एप्पल। अभी मुंबई और Delhi में एक एक स्टोर। एप्पल ने भारत में रेवेन्यू का रिकॉर्ड बनाया। जी हाँ दोस्तों, एप्पल आने वाले महीनों में भारत में चार और फ्लैगशिप स्टोर खोलेगा। अभी मुंबई और Delhi में एप्पल का एक एक स्टोर है। कंपनी के सीईओ टिम कुक ने तिमाही नतीजों के दौरान इसकी घोषणा की। आईफोन की बड़ी सेल के कारण कंपनी ने यह फैसला लिया है। दरअसल दोस्तों, टिम कुक ने कहा है कि आईफोन की बिक्री हर क्षेत्र में बढ़ी है, जिसने विश्व स्तर पर नए रिकॉर्ड स्थापित किए हैं। भारत में भी रिकॉर्ड हाई रेवेन्यू दर्ज किया गया है। कुक ने बताया कि एप्पल ने सितंबर तिमाही में ग्लोबली चौरानवे पॉइंट नौ मिलियन डॉलर रेवेन्यू दर्ज किया, जो पिछले साल से छह प्रतिशत ज्यादा है। अकेले आईफोन रेवेन्यू में छह प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। ट्रंप ने बांग्लादेश में हिंसा की निंदा की, कहा कमला ने दुनिया भर के हिंदुओं को नजरअंदाज किया, राष्ट्रपति बना तो मैं हिफाजत करूंगा। जी हां दोस्तों, पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति और रिपब्लिकन पार्टी के राष्ट्रपति उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ हुई हिंसा की निंदा की है। उन्होंने गुरुवार को सोशल मीडिया पर दीपावली की शुभकामनाएं देते हुए डेमोक्रेटिक पार्टी से राष्ट्रपति उम्मीदवार कमला हैरिस की आलोचना भी की। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर लिखा कि बांग्लादेश में भीड़ हिंदुओं पर हमला कर रही है, लूटपाट कर रही है, वहां अराजकता की स्थिति है। मेरे कार्यकाल में ऐसा कभी नहीं होता। कमला और बाइडेन ने अमेरिका समेत पूरी दुनिया में हिंदुओं की अनदेखी की है। ट्रंप ने कहा कि वे कट्टरपंथी वामपंथियों के धर्म विरोधी एजेंडे के खिलाफ हिंदुओं की रक्षा करेंगे। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को अपना अच्छा दोस्त बताया और भारत के साथ बेहतर संबंध कायम करने की भी बात कही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। पप्पू यादव बोले, लॉरेंस को जिसे मारना है मारे, फिर चाहे सलमान हो या कोई और, कई परिस्थितियां देखी, हिफाजत की चिंता छोड़ दीजिए। जी हां दोस्तों, एक्टर सलमान खान पर जब से काला हिरण मारने का आरोप लगाए तब से लॉरेंस बिश्नोई गैंग के वह निशाने पर है। हाल ही में लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने सलमान खान के करीबी और महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी की गोली मारकर हत्या कर दी थी। मुंबई में बाबा सिद्दीकी की हत्या हुई। इधर Bihar में पूर्णिया से निर्दलीय सांसद पप्पू यादव ने लॉरेंस बिश्नोई को लेकर जो बयान दिया वो अब उनके गले की हड्डी बन गया है। सांसद को लॉरेंस गैंग की तरफ से जान से मारने की धमकी भी मिली है। थ्रेट के बाद पप्पू यादव लगातार बयान दे रहे हैं। उन्होंने शुक्रवार को कहा कि लॉरेंस बिश्नोई आपको जिसे मारना है मारिए, मुझे कोई मतलब नहीं है, मेरा कोई लेना देना नहीं है। सलमान को या फिर किसी और को मारिए, हमें क्या लेना देना है, सलमान को बचाना है या नहीं ये सरकार का दायित्व है, हमारी हिफाजत की चिंता आप लोग मत करिए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। अजय देवगन की दहाड़, रणवीर का अंदाज और अक्षय सलमान का कैमियो, एक्शन जबरदस्त, स्टोरी में दम, लेकिन कुछ सीन्स रहे बेमतलब। रिलीज हो गई है सिंघम अगेन। जी हां दोस्तों, रोहित शेट्टी की कॉर्प यूनिवर्स की लेटेस्ट और multi starrer film Singham again release हो गई है। फिल्म की लेंथ दो घंटे चौबीस मिनट है। क्राइम ड्रामा जोनर वाली इस फिल्म को दैनिक भास्कर ने पांच में से साढ़े तीन रेटिंग दी है। दोस्तों, फिल्म की स्टोरी रामायण से प्रेरित है।
एक बार फिर से बाजीराव सिंघम के रोल में अजय देवगन छा गए हैं। उनकी डायलॉग डिलीवरी कमाल की है। रणवीर सिंह का फनी अवतार दर्शकों को खूब गुदगुदा रहा है। वहीं दोस्तों टाइगर श्रॉफ का यहाँ भी हाई एक्शन सीक्वल देखने को मिला है। अक्षय कुमार का कैमियो भी प्रभावशाली रहा। सबसे अंत में चुलबुल पांडे यानी कि सलमान खान भी आते हैं। उनका कैमियो फिल्म को और अधिक बड़ा बना देता है। तो दोस्तों अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो दैनिक भास्कर ने इसको पाँच में से साढ़े तीन रेटिंग दी है। इस हिसाब से आपके लिए यह फिल्म देखी जा सकती है, जबकि पब्लिक रिव्यूज काफी अच्छे बताए जा रहे हैं। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं एरिया के हिसाब से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है तो जल्दी से उस राज्य का नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुने जाते हैं लकी विजेता के रूप में तो आपको मिल सकता है एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।